तो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका इस हमारे नए वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि Bahrain का वीज़ा कैसे चेक करते हैं, वो भी अपने पासपोर्ट नंबर के थ्रू। गाइस आजकल के डेट में बहुत सारा मतलब स्कैम हो रहा है, लोगों के साथ फर्जी वीज़ा देके धोखाधड़ी किया जा रहा है, उन लोगों से पैसा ठगा जा रहा है। तो मैं इसी सिचुएशन को देखते हुए मैं मैंने सोचा कि एक पर्टिकुलर वीडियो बना दूं कि ताकि आपको पता चल जाए आपका वीज़ा सच में मतलब सही है कि नहीं है, तो वो भी आपके पासपोर्ट नंबर के थ्रू। तो गाइज उससे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों तक पहुंचती रहे। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो गाइज़ आपको अपने मोबाइल या कंप्यूटर के गूगल क्रोम को ओपन कर लेना है। जैसे कि हमने यहाँ पे देखिए गूगल क्रोम ओपन कर लिया है। तो गाइज़ अगर आप भी मोबाइल में ओपन कर रहे हैं तो यहाँ पे क्लिक करके आपको डेस्कटॉप साइट को इनेबल कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे स्क्रॉल करके नीचे आएंगे, डेस्कटॉप साइट को इनेबल कर लेना है, ठीक है। उसके बाद गाइज़ आपको यहाँ पे लिख देना है Bahrain Visa चेक, ठीक है। और Bahrain Visa चेक लिख के आपको सर्च कर देना है। गाइज़ मैं इसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, डायरेक्टली आप वहाँ से जाके वेबसाइट पर जा सकते हैं, ठीक है। तो गाइज़ देखिए यहाँ पे इसका इंटरफेस ऐसे खुल के आ गया, ठीक है। तो गाइज़ उसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके यहाँ पे नीचे आना है, ठीक है। तो गाइज़ आप जैसे ही नीचे आएंगे, ठीक है, तो देखिए यहाँ पे दिखा रहा है verification of eligibility eligibility to join labour registration centre, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है इस वाले लिंक पे, ठीक है। तो गाइज जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो थोड़ा देर आपको वेट कर लेना है। तो देखिए इसका इंटरफेस ऐसे खुल के आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे आपको कट कर देना है इसको। उसके बाद देखिए यहाँ पे स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है, ठीक है। तो गाइस जैसे ही नीचे आएंगे, ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मतलब आइडेंटिटी कार्ड के थ्रू भी वीज़ा चेक कर सकते हैं, वर्क परमिट नंबर के थ्रू भी कर सकते हैं, एप्लीकेशन आईडी के भी थ्रू, और यहाँ पे लास्ट में पासपोर्ट नंबर के थ्रू, ठीक है। तो हमें यहाँ पे पासपोर्ट वाले पे क्लिक कर देना है, ठीक है। पासपोर्ट वाले पे क्लिक करने के बाद गाइज आपको यहाँ पे अपना पासपोर्ट नंबर डाल देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको कंट्री सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं फटाफट अपना पासपोर्ट नंबर डाल देता हूँ। तो गाइस पासपोर्ट नंबर डालने के बाद आपको यहाँ पे आपका कंट्री सेलेक्ट कर लेना है। आप जिस कंट्री से हैं वो अपना कंट्री सेलेक्ट कर लेंगे, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, जो भी हैं आप अपना सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। हम यहाँ पे अपना इंडिया से हैं तो इंडिया सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद गाइज यहाँ पे देख सकते हैं I am not a robot, ये वाला बॉक्स है या वाइट में, यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो ये ग्रीन हो गया, ठीक है, ये ग्रीन हो गया। उसके बाद गाइज आपको यहाँ पे सर्च कर देना है, ठीक है। तो गाइज सर्च करने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है, ठीक है। जैसे ही नीचे आएंगे तो देखिए यहाँ पे लीगल स्टेटस में वीज़ा यहाँ पे देखिए एक्टिव दिखा रहा है, ठीक है, वीज़ा एक्टिव है यहाँ पे। तो उसके बाद यहाँ पे देखिए आपका जो है ना सारा रिकॉर्ड आपको दिखा रहा है, वैलिड वीज़ा दिखा रहा है। अगर आपका मान लीजिए वीज़ा अगर गलत रहता ना तो यहाँ पे मतलब एरर आ जाता, कुछ भी रिकॉर्ड फाउंड नहीं होता, ठीक है। तो गाइज ऐसे करके आप भी अपना वीज़ा चेक करके कंफर्म हो सकते हैं, सेटिस्फाई हो सकते हैं। तो गाइज वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक तो ज़रूर बनता है।